मुंबई की डॉक्टर पायल तडवी खुदकुशी केस में एक सुसाइड नोट सामने आया है। इस केस में दाखिल की गई चार्जशीट में ये तीन पन्ने का सुसाइड नोट शामिल है। सुसाइड नोट में पायल ने अपने खुदकुशी की पूरी दास्तान लिखी है और अपने पिता से माफ़ी मांगी है। गुरुवार को बॉम्बे हाईकोर्ट में इस मामले की सुनवाई हुई, जिसमें कोर्ट ने निर्देश दिए कि गिरफ़्तार आरोपियों की जमानत याचिका पर सुनवाई की वीडियो रिकॉर्डिंग की जाएगी। अब इस याचिका पर 30 जुलाई को सुनवाई होगी। इस मामले में हेमा आहूजा, भक्ति मेहर और अंकिता खंडेलवाल को 29 मई को गिरफ़्तार किया गया था। घटना 22 मई की है, जब नायर अस्पताल की सेकेंड ईयर की छात्रा पायल तडवी ने खुदकुशी कर ली थी, जिसके बाद पायल के परिवार वालों ने आरोप लगाया था कि तीन सीनियर डॉक्टर आए दिन उस पर जातिसूचक टिप्पणी करती रही, इसी वजह से पायल ने खुदकुशी कर ली। पायल ने लिखा है कि मुझे माफ़ कर देना, मैं अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर रही हूँ। मुझे पता है मैं आप दोनों के लिए कितनी अहमियत रखती हूँ, लेकिन अब मुझसे एक मिनट भी सहन नहीं हो पा रहा है। पिछले एक साल में हम सब सहन कर रहे हैं, ये सोचते हुए कि ये ख़त्म हो जाएगा, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये कभी ख़त्म हो पाएगा। मेरे पास अब कोई रास्ता भी नहीं बचा है। इतने दिन गुजरने के बावजूद हम इस मामले पर कहीं नहीं बढ़ पाए हैं। आखिर वो कौन सी निजी वजह है जिसके कारण उन्हें हमसे इतनी परेशानी है? मैंने सब जगह कोशिश करने के बाद ये निर्णय लिया है। पूरे डिपार्टमेंट में किसी ने हमारा सहयोग नहीं किया। उन्होंने ये तय कर लिया है कि या तो हम गलत है या मामले में हमारी गलती है। शुरुआती दिनों में मैंने या स्नेहल ने किसी से कुछ नहीं कहा, लेकिन ये टॉर्चर इतना बढ़ गया कि मैं उसे सह ही नहीं पाई। हमारी गलती हो या ना हो, लगभग हर दिन हमें स्टाफ, मरीज़ और दूसरे सभी लोगों के सामने अपमानित किया जाता है। मैंने अपने निजी और प्रोफेशनल ज़िंदगी में सब कुछ खो दिया है, क्योंकि उन्होंने ऐलान कर दिया है कि जब तक वो नायर अस्पताल में मौजूद है, वो मुझे कुछ भी सीखने नहीं देंगे। मैं हेमा आहूजा, भक्ति मेहर और अंकिता खंडेलवाल को अपने और स्नेहल के मौजूदा हालात के लिए जिम्मेदार मानती हूँ। मुझे नहीं पता स्नेहल इन तीनों का सामना कैसे करेगी। मैं मेरे माता पिता और सभी चाहने वालों से माफ़ी मांगती हूँ।